नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel gharelu upay में आपका तहे दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे पीठ को सुंदर और आकर्षक बनाने के ये है घरेलू नुस्खे के बारे में। इस वीडियो को लास्ट तक देखें, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो दोस्तों हमारे YouTube channel gharelu upay तुरंत सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इंफॉर्मेटिव जानकारी वाले वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं। कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे व टिप्स हम आपको बता रहे हैं जो आपकी पीठ को खूबसूरत व आकर्षक बनाएंगे। नींबू का इस्तेमाल करें। नींबू में औषधि गुण होने के कारण नींबू त्वचा के कालेपन को दूर करता है। नींबू के रस में गुलाब जल और ग्लिसरीन मिलाकर लगाने से आपकी पीठ न केवल साफ होगी बल्कि चमकदार भी बनेगी। इसका प्रयोग लगातार करने से आपकी पीठ से कालापन दूर तो होगा ही बल्कि पीठ सुंदर भी दिखेगी। एलोवेरा जेल को ऐसे इस्तेमाल करें। एलोवेरा जेल की एक परत अपनी पीठ पर लगाने के बाद कुछ देर के लिए छोड़ दे। बाद में पानी से इसे साफ कर ले। धीरे धीरे आपकी पीठ साफ होने लगेगी और आपकी त्वचा संबंधी और बीमारियां जैसे फोड़े, फुंसी भी गायब हो जाएंगे। खीरे का रस पीठ गोरा करने के लिए। खीरे का प्रयोग जहां हम सलाद के रूप में करते हैं वहीं खीरे का उपयोग त्वचा को निखारने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। खीरे को कद्दूकस करके आप अपनी पीठ में लगाएं। ऐसा करने से आपकी पीठ न केवल साफ होती है बल्कि चमकने भी लगती है। बादाम का तेल। बादाम के तेल को गर्म करके पीठ में मालिश करने से पीठ का कालापन तो दूर होता ही है बल्कि कोशिकाओं में रक्त का संचरण भी अच्छे से होने लगता है। पीठ साफ होने के साथ साथ चमकदार व आकर्षक भी दिखती है। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर जैसी जगहों पर Share करना ना भूलें। और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूल, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।